कर स्वागत है आपका निलमपवाड डेली तड़का किचन में आज बनाने जा रहे हैं हरे यान इश्काइल में हरे प्याज की कड़ी ये मैंने कड़ाई ले ले ली इसमें दो टीस्पून के करीब सरसोका ते तेल गरम ओने के बाद में एक टीस्पून जीरा एक टीस्पून मित्की दाना दो हरे कटे प्याज अद्रक अवलसंका ताजा कुटा पेश्क अद्रक अवलसंका ताजा कुटा पेश्क अधर नुष्ण हरी मिर्च, स्वाद नुषा हरी मिर्च, एक कटा बारी कटा टमाता एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मित्क पाउडर, एक टीस्पून धन्या पाउडर स्वाद नुषा नमक, यह मैंने आद्दा लिटर से थोड़ी से ज्यादा खटी चाच ले ली है, रेक टोरी पेशन यह मेरा प्याज टमाटर का मसाला अच्छे से बिन गया, यह हम बेशन मिली चाच, मिला देते हैं पकोड़ी बनाने के लिए करीब 100 ग्राम बेशन, थोड़ी लाल मिर्च पाउडर, स्वादन उसार नमक, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा हल्दी पाउडर, यह पकोड़ी बनाने के लिए मने करीब एक टोरी बेशन ले लिया, इसमें बेशिक मसाले डाल दे हल्दी नमक, मिर्च, धनिया पाउडर, यह थोड़ी का सूरी में थी, अच्छे से ख्रस करके, पकोड़ी बनाने के लिए एक कडाई ले ली, इसमें करीब दो टेबल स्पून, तेल सरसो का, तेल गरम हो गया, इसमें आप अपने मन चाया कार के अनुसार पकोड़ी, तर्चा के अपने हुआत नंत्य। थोड़ा देशी गी, खड़ी लाल मिर्च, थोड़ा करी पत्ता, एक चुट्टी केकरी और ताटी स्पून हेंग, थोड़ा, लाल मिर्च पाउड़ा, एक पकोड़ी, स्वाधिष्ट, तरका, पड़ी, कि एक तर्ड़ी, तरका, भाल मिर्च, कार पाउड़ा, योड़ी, थोड़ी, उादान, तरका, रखाया कि अ माल मिर्च, एक रखा शेश क पाक Let's